स्वीडन में इद अल अज्जहा के मोगे पर बुद्वार को स्टॉक होम की एक मस्दित के बाहर एक शक्स ने कुरान जला कर प्रदशन किया इसके लिए उसे स्वीडिश सरकार से पर्मिशन मिली थी CNN के मताबिक अभीविक्ति की आजादी के तहट एक दिन के प्रदशन के लिए ये इजाज़त दी गई थी इस प्रोटेस्ट में सिर्फ एक ही विक्ति अपने ट्रांसलेटर के साथ शामिल हुआ था राइटर्स के मताबिक प्रदशन का रहे शक्स ने कुरान के कुछ पन्नों को फाड़ कर उसमें आग लगा दी इसके बाद उसने स्वीडन का जंडा भी लहराया प्रोटेस्ट देख रहे दोसों लोगों में से कुछ उसके पक्ष में तो कुछ विरोध में नारे लगाते रहे इन में से एक विक्ति ने अर्भी में गॉड इस ग्रेट चिला कर प्रदशन कारी पर पत्थर भी फेका इसके बाद पुलिस ने उसे हिरासत में ले लिया स्वीडन में कुरान जलाने पर तूर्किये ने विरोध जताया है तूर्किये के विदेश मंत्राले ने इसे जगन अपराद बताया है विदेश मंत्री हकन फिदान ने ट्रीट कर कहा अभिवेक्ति की आजादी के नाम पर कोई भी इसलाम विरोधी प्रदशन नहीं कर सकता है हमें इसे स्विकार नहीं करेंगे अगर कोई देश नाटो में शामिल होकर हमारा साथी बनना चाता है तो उसे इसलामोफोबिया फिलारे अतंक्यों को काबू में करना होगा स्वीडन के प्रधान मंत्री उल्फ क्रिस्टन ने कहा मैं इस बात पर कोई अटकले नहीं लगाना चाहता कि इस प्रदेशन का हमारी संभावित नाटो मेंबर्शिप पर क्या असर पड़ेगा इस तरह का विरोध प्रदेशन कानून के दाएरे में आता है लेकिन फिर भी ये सही नहीं है इसी कसाथ बने रही है राजनमा टीवी के साथ दाने बात